भारत मानव जाती का पालना है, मानव भाशन का जन्म स्थान, इतिहास की माता, किवंदितिक की दादी और परंपरा की परदादी है। मनुश्य के इतिहास में हमारी सबसे मुलिवान और सबसे निर्देशक सामगरी भारत में ही खजाने के भाती ही सोरिक्षत है। जाने माने अमरी की लेखक मार्क टोईन ने एक बार ये प्रसिद्ध शब्द भारत के बारे में कहे थे और तब से इनका अंगिनत बार उधरन हो चुका है, आज मुझे गिनते हुए, माफी चाहता हूँ लेकिन क्या करूँ, सच बोलू तो कोई एक वाक के भारत का पर ऐसा क्या है हमारे देश के इतिहास में, जो कि लोगों से इस तरह पूछते हैं, चलिए इसका जवाब ढूनने के लिए कूट पड़ते हैं हम भारत के हद स्यादर जटिल और लंबे इतिहास में, और याद करते हैं कुछ भूले बिसरे और जाने माने नामों को, अराम स दोस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं द्रूप और आपका स्वागत है इंडिवर्स पे, भारत के बारे में कुछ नया जानने का एक नया स्त्रोड है, ये मेरी पहली वीडियो है उस श्रिंख्ला में, जिसे मैं कहलाना चाहूंगा, इंडियन इतिहास, और ये वीडियो के सारे महत्पूण विशे हम इस कहानी में चामिल करें, लेकिन क्योंकि ये एतिहास एक समेरेखा कुछ ज्यादा ही लंबी और जटिल है, इस यात्रा को अपने और आपके लिए असान करने के लिए मैंने इसे 12 युगों में विभाजित कर दिया है, जिनको मैं 6 भाग की व प्रारंबिक शास्त्रिय भारत और देर शास्त्रिय भारत पर ये तीन युग दूसरी वीडियो में शामिल होंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे मद्यकालीन भारत, देर मद्यकालीन काल और मद्यकालीन काल के बाध के युगों में, ये तीन युग तीसरी वीडियो में शाम हम इस 6 वीडियो की श्रिंखला का नाम रखेंगे इंडियन हिस्ट्री 101 जिसका मतलब है भारती एतिहास की नीव छोटी सी एक टिपपणी है यहाँ मैं जानता हूँ कि इस वीडियो श्रिंखला में मैं जिस भी विशे पर बात करूँगा उस पर अपने आप में पूरी एक वीडियो नहीं तो एक पूरी श्रिंखला बन सकती है वीडियो की लेकिन अभी के लिए आप इसको कृपया एक संक्षिप्त वर्णन मान के चलिए हमारे देश के विशाल इतिहास का और मैं ये भी जानता हूँ कि हर इंसान हर जगह और हर विशे को मैं इस श्रिंखला में सामिल नहीं कर पाऊंगा लेकिन मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा लेकिन पहले एक छोटा ता भोगोल एक पार्थ पढ़ते हैं क्योंकि भारत के भोगोल ने यहां के मानवों की इतिहास पे बहुत बड़ी चाप छोड़ी है जो कि हम आज किसी भी नक्षे पर भारत का अलग से दिखने वाला त्रिभुज प्राय द्वीप पहचान लेते हैं वे अभी से एक अरब यानकी 110 करोड साल पहले से ही कुछ ऐसा सा दिखता है जब ये भुभाग उस समय के रोडिनिया नामक महाद्वीप का हिस्सा था वहां इस भुभाग का पूरवी हिस्सा पूरवी अंटाक्टिका से रगण रहा था जिससे आज देखे जाने वाले पूरवी घाट बने फिर अभी से 55 करोड साल पहले ये त्रिकोनिया भुभाग हिस्सा बन गया गुणवाना नामक महाद्वीप का और यहां ये बीच में था आज के माडगासकर और अंटाक्टिका भुभागों के बीच जबकि माडगासकर था भारत और अफरीका के बीच जब गुणवाना 15 करोड साल पहले तूटा तब ये भारत और माडगासकर के भुभाग साथ साथ वहां से चलते बने दो जिगरी यारों की तरह कंदे से कंदा मिलाके बट जल्द ही लगबर 10 करोड साल पहले इन दोनों के रास्ते अलग हो गए और माडगासकर जहां आज कल है उसके आसपास ही रह गया और भारती भुभाग आगे बढ़ता चला गया इस दोस्ती में आई दरार से हुई रगड़न की वजह से हमारे दक्षिनी घाटों का जनम हुआ और आखिरकार अभी से 5.5 करोड साल पहले ये त्रिकोनिय भुभाग आके टकराया यूरेजिया नामक महादवीब से जो कि आज भी वही महादवीब है जो यूरोप और एजिया बनाता है इस विशाल टकराव की वजह से धर्ती से उठी तीन पहाड़ों की श्रिंकला उप्तर में हिमाले, पस्चिम में हिंदुकुष और पूरव में अराकनीस और तीनों ने रूप लिया इस भारत के त्रिकोंड की प्राकृतिक सुरुक्षा कबच का ना अंदर आनासान था ना बाहर जाना और इसी कारण भारतिय उप महादवीब दूसरों से इतना अकेला और इतना नोखा है तो अब उबाव भुगोल को पीछे चोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं और इससे भी उबाव इतिहास से पंगा लेते हैं शुरू करते हैं प्रानरंबिक मानव इतिहास से जो की था 3300 इसापूर्व तक हालां कि प्रोटो मानव जो की वर्तमान मानवों के पूरवज थे त्वारों प्योग किये जाने वाले औजारों का पुरा तत्विक सबूत भारती उप मादवीब पर 20 लाग साल पहले तक के युग से पाया गया है हमारे पास मानवों का और भी निश्चत सबूत है 10,000 इसापूर्व के बाद इस युग के दौरान कई बस्तियां पाई गई है जैसे कि मिंबेट का, इडिकल और मिहनगण की गोफाएं और वे 3300 इसापूर्व तक सिंदुगाटी सब्विता की शुरुवात तक पाई गई है इस युग के अंथ की तरफ पूरा तत्विक सबूत तो खेती और पशुपालन का संकेत दिखाना शुरू करते हैं जो प्रमाण है कि मानवता इस समय के आसपास बसने लगी थी ठोस सबूत मिले एक विशाल संब्रिद और व्यापक सब्विता के यह मेसपोटेमिया और एजिप्ट की प्राचीन सब्विताओं के साथ की थी और तीनों में सबसे बड़ी भी थी यह सब्विता इटों से बने घरों, शहरी नियोजन, जलने कासी विवस्ता, बहुसतर यह घरों, बारों की प्रणाली, त्रोटो दंत चिकित्सा के ज्यान के इत्यादी के लिए प्रसिद है और माना जाता है कि वहां किसी तरह का नगरपाले का संगटन भी था आज तक कुल एक हजार से उपर ऐसे शहर और बस्तियां पाई गए हैं लगबग सत्रासो इसापूर्व के आसपास इस सब्विता में गिरावट शुरू हुई सम्मवत एक जलवायू बदलाव की वजह से सिंदु नदी ने अपनी दिशा बदलनी थी इस कहानी को आगे बढ़ाते हुए मैं एक बहत सम्मवेदनशील और विवात्पद विशे पर टिपपनी करना चाहूँगा माना जाता है कि सिंदु नदी सब्विता को मुख्य रूप से द्रवीड लोगों ने शुरू किया था और फिर सब्विता के अंथ की तरफ आरे आय थे जिनके प्रवासन को आकर्मन का भी रूप दिया जाता है लेकिन क्योंकि ये सिरफ एक मत है और साफ साफ किसी को नहीं पता कि इस यूग में हुआ क्या था और द्रवीड और आरे लोगों के बीच के संबंध इस यूग में थे क्या हम इस विवात्पत विशे को अलग रखते हैं और आगे बढ़ते हैं इस कहानी में उन तक्तियों के साथ जो कि हमें लगता है कि हमको पता है और अब हम आचोके हैं वैदे क्यूग में जो की 1700 इसा पूर्फ से 600 इसा पूर्फ तक था अब आरे लोगों के आने के बाद वैदे क्यूग शुरू हुआ था इतिहास कारों के बीच में इस बात को लेके बहुत मत्वेद है कि आरे थेकॉन और आए कहां से थे लेकिन ज़्यादतर ये माना जाता है कि आरे मूल रूप से पशुचारक गण थे चलवासी थे मतलब एक जगह नहीं टिकते थे और पश्यों को चराने के लिए नई शेत्र ढूंडते हुए आगे बढ़ते चलते थे और वे मद्य एशिया के कैस्पियन सागर के शेत्र से निकले थे और इन्होंने हिंदु कुष परवत के खाइबर पास की मैध्यम से भारती उप महादूइक में प्रवेश किया था इस युक को हम वैदिक युक कहते हैं क्योंकि इस समय वैदिक संस्कृत में चार वेद लिखे गए थे वैदिक संस्कृत अपने आप में संस्कृत भाषा की सबसे पुरानी पाई गई लिपी है और संस्रित को तो उत्तरी भारत की लगबग सारी भाषाओं की माता कहा जाता है। यहाँ पर ध्यान दें कि तमिल भाषा, जो कि दक्षिन भारत की प्रमुक भाषाओं में से एक है। मैं चल रही शोध भी ये बताती है कि शायद तमिल भी बहुत परानी है और माना जाता है कि समय रिखा में संस्रित के आसपास या उससे परानी भी हो सकती है। अब सुनिए। इंटरनेट पे तो आपको कई ऐसे लेक, तर्क और बहस मिल जाएंगे जो कि एक भाषा को प्राचीन बताते हैं या फिर दूसरी को और दोनों को ही दुनिया की सारी भाषाओं की माता बताते हैं। बट ये एक बहुत ही अंजान शित्र है और मैं इस वीडियो में इस चर्चा से बतना चाहूंगा। तब बोले जाते हैं जब एक व्यक्ति यग य अगनी के आगे अनुष्ठान कर रहा हो। साम वेद लगबग पूरा रगवेद के पाठों से लिखा गया है लेकिन ये पुनर गठित किया गया है ताकि मंत्र की तरग आया जा सके। भारतिय शास्त्रिय संगीत और निर्तिय अपनी जड इस वेद में पाते हैं और अथर वेद जो की एक अधिक लोक्थात्मक छैली में लिखा गया है में जादूई मंत्र पाई जाते हैं और ये वेद उन पुस्तकों को प्रेरित करने के लिए भी जिमिदा ठेराया गया है जिन्होंने भारत में सर्व प्रसिद आयूर्वेद नामक पारंप्रिक और प्राचीन चिकटसा अभ्यास को जड़े दी। अदा कि उसकी हालत कोई बहुत अच्छी है नहीं पर इस पे हम कभी बाद में चर्चा करेंगे। अब क्यूंकि मनश्य सिंद नदी से हटके गंगा नदी के किनारे आके रहने लग गया था और इसी समय लिखना पढ़ना भी शुरू आ था ये बात समझ में आती है कि क्यूं गंगा इतनी पवित्र मानी गई है हमारी संस्क्रिती में और हमारे वेद पुराणों में। ज़रा सोचके देखिए अगर लिखना पढ़ना उस समय शुरू हो चुका हो था जब हम लोग सिंद नदी के आसपास रह रहे थे तो शायद हमारे सारे वेद पुराणों में सिंद नदी सबसे पवित्र माने जाती है। जिसमें चार जाती या वर्ण हुआ करती थी। ब्रहमिन थे पुजारी, शिक्षक और वेद पुराणों के मौकिक परंपरा के इवाहक, शत्रियत है योद्धा और अपने साहस और लणने की शक्ति के लिए जाने जाते थे। वैश्य, कृषी, वैपार और वानेज्य समाल जाती थे और शुद्रत है समाने मजदूर वर्ग, वर्तमान समय में समानने कारे बलके समान। ये माना जाता है कि वैदे क्यूक के शुरू के हिस्से में हजार इसापूर्थ तक जातपात के नाम पे कोई वेदभाव नहीं था और चारो जातियां एक कर्मट समाज के लिए एक समान महतुकूर थी। पर फिर ये भी माना जाता है कि धीरे धीरे वैदे क्यूक के अंत की तरफ उची जातियों ने और विशेशकर ब्रहमनों ने जातपात और वेदभाव शुरू कर दिये थे। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो 100% कोई नहीं कह सकता लेकि है कि हम धंग से वाद विवाद और चर्चा कर सकते हैं। इस युग का एक और ध्यान देने लायक दिल्चस पहलू हैं वो दो संस्कृत महाकाव्यर जो कि 1980 और 1990 में बड़ा हुआ हर बच्चा और बड़ा जानता होगा। महाभारत और रमायन ये दोनों भी इसी युग में आरम गुए माने जाते हैं हालाकि कोई तरीका नहीं है ये पूरी तरह से पता लगाने का कि ये कब लिखे गए थे। महाभारत तो आज तक दुनिया की सबसे लंबी कविता है जिसमें कुल मिलाकर 18 लाक शब्द हैं। य ना जाने इन कहानी और कविताओं में पिछली कई सदियों में कितने बदलाव और कितने अनुवादिक भूले हुई हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि दुनिया भर की दूसरे पुराने धर्मिक घरंतों और किताबों में होते हैं। इस युग में कई जनपत भी खड़े हो इनकों मिलेंगे सो त्यार रहे हैं। और अब हम आखिरकार वैदिक युग को छोड़के एक ऐसे युग में आ रहे हैं जिसमें धेड़ सारे ग्रंत, दर्शन शास्त्रव और राजबंच उभरें। जो की वैदिक युग के ही वेदों की शिक्षाओं और अभी बताये जन युगों की और हमारे समय रहा के अगले हजार सालों की इतिहास की। मुझे पक्का पता है कि आप ये जानना चाहते हैं कि हमारी इतिहास में अभी से 2400 साल पहले आगे हुआ क्या था। तो लीजे दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज आपने हमारे ही समर्द इतिहास के ब साल बटन दबाके और साथ में बनी गंडी दबाके आपका मेरी वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ अंग तक रुपने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और आप सब जल्दी मुलाकात होगी मेरी अगली वीडियो में नमस्ते